Hello and welcome to Ncert CAMP. Video में हम लोग देखेंगे CBSE class 12 geography chapter 7 mineral and energy resources से पार्ट 4। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Non conventional Energy Resources के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले, लेकिन आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी कोई भी डाउट इंक्वायरी होती है तो आप हमसे टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम में जुड़ के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग इन सब टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग Non conventional Energy Resources समझेंगे, फिर हम लोग समझेंगे Geothermal Energy क्या होती है, Wind Energy, Tidal and Wave Energy, Solar Energy, Nuclear Energy, Bio Energy और एंड में हम लोग समझेंगे conservation of mineral Resources, जो Mineral Resources है उन्हें क्यों कंजर्व करना चाहिए। तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है Geothermal Energy. ओके, तो लेकिन उससे पहले हम लोग Non conventional Energy Resources जो है पहले हम लोग उसको थोड़ा समझ लेते हैं कि नॉन कन्वेंशनल क्या होती है। आप यहाँ पे देखो कि हम लोग कोल को काफी टाइम से यूज कर रहे हैं, हम लोग कोल को थाउजेंड्स ऑफ ईयर से यूज कर रहे हैं, अपने घरों में यूज करते हैं, है ना, अपने घरों में यूज करते हैं, इंडस्ट्री में भी यूज करते हैं। तो ये कोल या फिर दूसरा कोई एक और हम लोग बात करते हैं वुड, लकड़ी। हम लोग काफी गांव में, विलेजेस में जाओगे आपको काफी लोग अभी भी लकड़ी, वुड यूज करते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा इंडस्ट्री वगैरह में हम लोग देखेंगे हम लोग पेट्रोल यूज करते हैं, हम लोग भी पेट्रोल यूज करते हैं अपने व्हीकल्स को मूव करने के लिए। तो ये सब हम लोग काफी लंबे टाइम से यूज करते आए हैं। तो इनको हम लोग और इनको हम लोग क्या बोलेंगे, ये कन्वेंशनल है। कन्वेंशनल मतलब जिसको काफी लंबे टाइम से हम लोग यूज करते आए हैं, काफी लंबे टाइम से हम लोग इन मेथड्स को, इन रिसोर्सेज को हम लोग यूज कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये है कन्वेंशनल Energy Resources. लेकिन यहाँ हम लोग कन्वेंशनल की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ तो हम लोग बात कर रहे हैं नॉन कन्वेंशनल की। तो नॉन कन्वेंशनल क्या है, जस्ट ऑपोजिट। जैसे इन सब रिसोर्सेज को काफी लंबे टाइम से यूज करते आ रहे हैं, लेकिन ये एक लिमिटेड अमाउंट में है, आज नहीं तो 50 साल 100 साल बाद ये खत्म होने वाले हैं। तो ये एग्जॉस्टिबल है, खत्म होने वाले हैं। उसके बाद क्या, तो ये सब रीन्यूएबल नहीं है, एक बार अगर यूज कर दिए तो खत्म हो गए। ये जो कोल है, वुड है, पेट्रोल है, ये रीन्यूएबल नहीं है, दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं, एक बार यूज कर लिए बस हो गया, वन टाइम यूज। तो ये सब कन्वेंशनल हो गए। लेकिन नॉन कन्वेंशनल ऐसे Energy Resources होते हैं जिन्हें हम बार-बार यूज कर सकते हैं, जो बहुत ही हाई अमाउंट में प्रेजेंट है। आप एक तरह से बोल सकते हो अनलिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है, बहुत ही हाई अमाउंट में प्रेजेंट है, जिनको हम लोग बहुत लंबे टाइम से यूज नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम लोग आगे अब फ्यूचर में उसको यूज करने वाले हैं। प्रेजेंट में हम लोगों ने धीरे-धीरे Non conventional Energy Resources को यूज करना स्टार्ट कर दिया है। कौन सा energy resources? Solar, wind, hydro, geothermal, biomass. तो हम लोग इनको बहुत ज्यादा यूज नहीं कर रहे थे, लेकिन अब हम लोग धीरे-धीरे इनको ज्यादा से ज्यादा यूज कर रहे हैं।
ठीक है, तो इसमें से नॉन कन्वेंशनल वाले में कौन से हो गए, जिनको हम लोग बहुत लंबे टाइम से यूज नहीं कर रहे हैं, जो ज्यादा ट्रेंड में नहीं है, है ना। आप बोलते हो ना कि कपड़े कोई ट्रेंड में होते हैं, कोई फैशन ट्रेंड में होता है, तो ये वैसे फैशन है, ये ऐसे मेथड्स है जो ट्रेंड में नहीं है, इसीलिए हम लोग इसको नॉन कन्वेंशनल बोलते हैं। लेकिन ये बहुत अच्छा है, क्यों? क्योंकि इको फ्रेंडली होता है, ये काफी सस्ता होता है। ठीक है, आपको स्टार्टिंग में जब आप सोलर प्लांट लगाओगे तो आपको कॉस्ट पड़ेगा, लेकिन एक बार जब सोलर प्लांट लगा दिया उसके बाद आपको मेंटेनेंस का कॉस्ट बहुत कम देना होगा और आपको इलेक्ट्रिसिटी जो है फ्री में मिलती रहेगी। तो इनिशियल कॉस्ट को अगर हटा दिया जाए तो हम लोग ये देखते हैं कि बहुत ही सस्ता मेथड है, बहुत ही चीप मेथड है ये Non conventional Energy Resources. तो दैट्स वाई हमें इसको यूज करना चाहिए, हम लोग कर भी रहे हैं, गवर्नमेंट भी प्रमोट करती है। ठीक है, नाउ तो वन बाय वन करके आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Geothermal Energy का। Geothermal Energy कैसे वर्क करता है, बहुत ही सिंपल सा मेथड है। हमें पता है हमारे, अ, हमारा अर्थ को अगर आप देखो, हमारा अर्थ के इनसाइड अभी भी बहुत ज्यादा हीट है, हमारे अर्थ के अंदर मैग्मा है, है ना, तो हमारे अर्थ के अंदर अभी भी बहुत ज्यादा हीट है। Geothermal Energy में हम लोग उसी हीट को यूज करेंगे। कैसे करते हैं, हम लोग एक पावर प्लांट के थ्रू हम लोग वाटर को इंजेक्ट करते हैं अर्थ के अंदर। हम लोग एक पावर प्लांट से कोल्ड वाटर को अर्थ के अंदर डालते हैं, ठीक है, कोल्ड वाटर को। ये कोल्ड वाटर जब अर्थ के अंदर पहुंचती है तो क्योंकि अर्थ के अंदर काफी सारे मैग्मा है, मैग्मा के कारण वहां पे जो वाटर जो है वो हीट हो जाता है, वाटर जो है वो वार्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। एक और पाइप होगी बगल में, ठीक है, इस पाइप के थ्रू वाटर को हम लोग इंटेक करेंगे, वाटर एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। अब ये जो वाटर अंदर आएगा ये कैसा वाटर होगा, ये हॉट वाटर होगा। क्यों हॉट वाटर कैसे हो गया हॉट? हम लोगों ने तो कोल्ड डाला था, लेकिन हॉट कैसे हो गया? बिकॉज ऑफ मैग्मा, हमारा अर्थ अंदर से हीटेड है। और ये हॉट वाटर को हम लोग फिर पावर प्लांट में लेके आएंगे। पावर प्लांट में लाने के बाद इस हॉट वाटर को हम लोग कन्वर्ट करेंगे स्टीम में, स्टीम में। और इस स्टीम से हम लोग क्या करेंगे, टरबाइन को रोटेट करेंगे, हम लोग टरबाइन को रोटेट करेंगे और उससे इलेक्ट्रिसिटी बनेगी। एक चीज मैं बता दूं, सभी आपको आने वाले मेथड में आपको काफी कॉमन नजर आएगा ये टरबाइन। देखो, अगर पावर बन रहा है, कहीं पे इलेक्ट्रिसिटी बन रही है, चाहे वो जियोथर्मल हो चाहे वो कोई दूसरा मेथड हो, जनरली आप वहां पे देखोगे वहां पे होगा एक टरबाइन, वहां पे क्या होगा, एक टरबाइन होगा, मशीन होती है एक। ये मशीन जब रोटेट करती है, ये मशीन जब रोटेट करती है तब इलेक्ट्रिसिटी बनता है। अब इसको रोटेट कैसे किया जाए, इसका अलग-अलग मेथड हो सकता है। Wind Energy में विंड से रोटेट होता है, Geothermal Energy में ये हॉट वाटर आएगी तो स्टीम से रोटेट होगा, है ना, पानी के भाप से।
फिर दूसरे और किसी मेथड में कुछ और मेथड से रोटेट होंगे, बट वो टर्बाइन जो है वो रोटेट होगी और टर्बाइन रोटेट होकर इलेक्ट्रिसिटी बनेगी। तो Geothermal Energy की हम लोग जैसे हम लोगों ने अभी बात किया तो इसमें होता क्या है कि हमारे अर्थ के अंदर से मैग्मा जो है बहुत ही हीटेड होता है, बहुत ज्यादा हीट रिलीज करती है और इस हीट को ही कन्वर्ट कर देते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। तो इस हीट को भी हम लोग यूज करते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए। तो यहां से हम लोग देखते हैं थर्मल एनर्जी जो है वो जनरेट हो रही है। इसको पॉपुलरली जियोथर्मल, जियो मतलब होता है अर्थ और थर्मल मींस हीट, अर्थ की हीट को यूज कर रहे हैं। तो आप ये बताओ क्या ये जियोथर्मल को कहीं पे भी बना सकते हैं? इंडिया में कहीं पे भी प्लांट लगा दो और देन पानी को इंजेक्ट कर लो जमीन के अंदर? नहीं, ऐसा नहीं है। हमें ऐसे प्लेसेस पे इसके प्लांट बनाने होंगे जहां पे मैग्मा बहुत जल्दी मिल जाए, जहां पे मैग्मा जो है वो बहुत जल्दी अर्थ के अंदर मिल जाए। अगर ज्यादा डीप अंदर रहा तब उतना पाइप को अंदर डालना, कोल्ड वाटर को के पाइप को उतना डीप अर्थ के अंदर डालना वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसीलिए हम लोग ये देखेंगे कि जनरली ऐसे प्लेसेस पे जहां पे मैग्मा काफी ऊपर होगा, अगर वॉल्केनो का एरिया है, ठीक है, वहां पे आपको ये सब देखेगी, ये सब नजर आएंगे, ठीक है। तो हमारे कंट्री में हिमाचल प्रदेश में आपको ये नजर आएगा। अब आप बोलोगे कि सर हिमाचल प्रदेश में तो कोई वॉल्केनो नहीं है। हिमाचल प्रदेश देखोगे ये हिमालय जो रेंज है यहाँ पे है, और हिमालय जो फॉर्म हुआ है वहां पे देखोगे हिमालय के अंदर जो मैग्मा वाली जो लेयर है वो काफी नियर है, ठीक है, काफी नियर है। सो दैट्स वाई हम लोग यहाँ पे बनाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ हॉट स्प्रिंग एंड गीजर्स वगैरह भी मिलते हैं। अब ये क्या होती है हॉट स्प्रिंग एंड गीजर्स? देखो बहुत बार होता है क्या कि जो अर्थ के अंदर की हीट है उस हीट के कारण हमारे अर्थ का कोई वाटर, कोई नेचुरल वाटर, वो जो हम लोग पाइप के थ्रू डाल रहे हैं कोल्ड वाटर वो नहीं, कोई नेचुरली वहां पे कोई लेक है, नेचुरली कहीं पे पानी कलेक्टेड हुआ है, तो वो वाटर जो है वो हीट हो जाती है, ठीक है, वो हीट हो जाती है। अब वो हीट हो जाती है तो वो हॉट वाटर होती है, गर्म पानी होती है, ठीक है, और उसको जो है वो हॉट वाटर, वो हॉट स्प्रिंग है या गीजर्स है, ठीक है। बहुत ही ब्रीफ में मैं समझा रहा हूं। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं Wind Energy की तरफ। तो Wind Energy में कुछ ऐसा होता है। Wind Energy में आप देख सकते हो यहां पे क्या हो रहा है, आप समझो, यहां पे विंड आ रही है और विंड, आप यहां पे देखो ये रेड कलर का जो दिख रहा है ना, ये क्या है, ये है टरबाइन। अभी जो मैंने बताया कि आप देखोगे टरबाइन, टरबाइन रोटेट होगी। जब विंड आएगा तो विंड से ये ब्लेड्स जो है ये रोटेट होंगे, ये ब्लेड्स रोटेट होंगे विंड के कारण। अब ब्लेड रोटेट होंगे तो उससे वो टरबाइन भी रोटेट होगा, ठीक है। अब वो टरबाइन जब रोटेट होगा तो वहां पे क्या जनरेट होगी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी।
अब ऐसे एक नहीं होते हैं, ऐसे बहुत सारे होते हैं, इनको बोलते हैं विंड फार्म। ऐसे बहुत सारे होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होगी, इस तरह से विंड आएगी, अब बहुत सारे टरबाइन यहाँ पे है वो रोटेट होंगे और यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है, इसमें से हो रहा है, इसमें से हो रहा है। अब फिर इन सब इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग क्या करेंगे, हम लोग भेज देंगे पावर ग्रिड में, है ना, पावर ग्रिड में हम लोग जो है इसको भेज देंगे इस इलेक्ट्रिसिटी को। तो देखो काफी अच्छा मेथड है। विंड कभी बंद होगा अर्थ पे, हवा कभी चलनी बंद होगी नहीं। तो यानी कि हमें काफी लंबे टाइम तक आराम से हम लोग को एनर्जी जो है वो मिलेगी, इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी। यहाँ हम लोग क्या कर रहे हैं, Wind Energy को कन्वर्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपके घर के आसपास में ऐसा है क्या? जनरली हम लोग नहीं देखते हैं ना ऐसा शहरों में, सिटीज में। तो क्या कहीं पे भी लगा, नहीं लगा सकते हैं इसे? आंसर इज नो। आप कहीं पे भी इसको लगा दोगे उससे काम बन जाएगा? नहीं। ये ऐसे एरियाज में ये विंड फार्म लगाए जाते हैं जहां पे विंड जो है वो काफी तेजी से फ्लो होता हो, काफी फास्ट विंड फ्लो होता हो। तो आप जनरली देखोगे जो कोस्टल एरियाज जो होते हैं, जो ओशन सी समुद्र के किनारे होते हैं, वहां पे काफी ज्यादा विंड फ्लो होती है। कौन सी विंड आपने जरूर पढ़ा होगा, sea breeze and land breeze, छोटे क्लास में आपने पढ़ा होगा। तो sea breeze and land breeze, वो जो विंड फ्लो होती है उस विंड के कारण हम लोग देखेंगे ये रोटेट होंगे। तो जनरली आपको कोस्टल एरियाज में दिखेगा, आपको हमारे कंट्री का तमिलनाडु वाले एरिया में नजर आएगा कोस्टल एरिया में, या फिर ऐसे एरिया में जहां पे विंड काफी तेजी से फ्लो होती है, गुजरात में नजर आएगा आपको, ठीक है। और ये भी एक Non conventional Energy Resources है। देखो कुछ स्मोक निकल रहा है, नहीं, एनवायरनमेंट को कोई हार्म नहीं हो रहा है, काफी अच्छा सा मेथड है। तो Wind Energy का यहाँ पे हम लोग बात करें तो पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं है, ठीक है। ये विंड बन, बनना कभी बंद नहीं होगा, विंड हमेशा चलेगी, मतलब ये एग्जॉस्टिबल नहीं है, कभी खत्म नहीं होगा। बहुत ही सिंपल सा मेथड है। विंड जो है वो टरबाइन रोटेट कर रही है और उससे इलेक्ट्रिसिटी बन रही है। तो विंड जो फ्लो होती है, कोई भी चीज जब मूव होता है तो उसके अंदर कौन सी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी। ट्रेन मूव कर रही है, ट्रेन के अंदर कौन सा एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी। आप बाइक को चला रहे हो, बाइक के अंदर कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी। तो कोई भी चीज जब मूव होती है तो उसके अंदर कौन सी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी। तो kinetic energy of the wind उसको कन्वर्ट कर देते हैं, काइनेटिक एनर्जी ऑफ विंड को कन्वर्ट कर देते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। आप लोगों ने जरूर क्लास 11 में विंड के बारे में पढ़ा होगा, trade wind, westerlies, easterlies, monsoon. तो ये सब जो विंड है, इन सब विंड को यूज किया जाता है इन टरबाइंस को रोटेट करने के लिए। इसके अलावा जो लोकल विंड होती है, लैंड एंड सी ब्रिज होती है, इसको भी यूज करते हैं। इंडिया ने काफी वर्क करना स्टार्ट किया है, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, इन सब एरिया में काफी फेवरेबल कंडीशन है Wind Energy के लिए। तो पूरे महाराष्ट्र में आपको नजर नहीं आएगा, आपको जनरली महाराष्ट्र के जो थोड़े से कोस्टल एरियाज है वहां पे, या महाराष्ट्र के ऐसे एरियाज जहां पे विंड काफी तेजी से फ्लो होती है, आपको वहां नजर आएगी ये सब सिस्टम। तो ये है Wind Energy.
नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं tidal energy and wave energy के बारे में। तो यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करो, ये जो नजर आ रहा है ये ओशन की लेयर है और ये एक पावर प्लांट है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो, अब कैसे यहाँ पे देखो, ये वाटर की लेयर यहाँ तक है और ये जो है ना, ये क्या है, ये है टरबाइन। ये जो ब्लेड जैसा नजर आ रहा है यहाँ पे देखो टरबाइन है, ठीक है। अब आप देखो एक बार, वाटर के लेवल ऊपर जा रही है तो टरबाइन रोटेट कर रहा है। यहाँ पे क्या हुआ, हमें पता है high tide and low tide होती है, आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा। तो जब हाई टाइड होती है तो ओशन में देखोगे, ओशन में या सी में देखोगे वाटर की लेवल जो है वो इंक्रीज होती है। तो वाटर की लेवल जब इंक्रीज हो रही है तो वो क्या होगा, तो मान लो ये ओशन है, मान लो मैं एक ड्रॉ करके दिखाऊं, मान लो ऐसे करके ये एक ओशन है, ठीक है, ओशन यहाँ पे एंड हो रहा है और यहाँ से मान लो लैंड है, ठीक है, यहाँ पे ओशन है, इधर में लैंड है। तो ओशन में थोड़ा सा अंदर, ओशन में थोड़ा सा अंदर कुछ इस टाइप का बनाते हैं, ठीक है, कुछ इस टाइप का बनाते हैं। तो जब हाई टाइड होगी तो ओशन की लेयर जो है वो इंक्रीज होती है। So as a result ocean का वाटर यहां तक चला आता है, ओशन का वाटर यहां तक चला आता है। आप लोगों ने जरूर हाई टाइड देखा हो, पता होगा। तो ओशन की वाटर यहां तक चली आएगी। तो ओशन की वाटर जब आएगी तो वो इसके थ्रू होके आएगी, है ना। आप जब ओशन की वाटर जब ये सब एरियाज में जब आ रही है तो कैसे आ रही है, ये डैम बनाया हुआ है तो डैम में यहां से रास्ता है, इस रास्ते के थ्रू ऐसे होके आएगी। और वाटर जब फ्लो होके आएगा तो यहाँ पे हम लोगों ने कैसे देखा कि देखो यहाँ पे रोटेट हो रहा है, वाटर जब आ रहा है तो यहाँ पे ये रोटेट होगा, रोटेट होगा टरबाइन तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, अभी मैंने दिखाया। तो ये तो हाई टाइड के टाइम हो रहा है। अब फिर हमें, हमें पता है कि हाई टाइड के बाद में फिर लो टाइड भी होती है। ये जो वाटर का लेवल यहां तक आ गया है, ये वाटर का लेवल फिर से पीछे जाएगा, ये वाटर का लेवल फिर से पीछे जाएगा। तो देखो वाटर का लेवल जब डाउन आएगा अपने नॉर्मल लेवल पे तो क्या होगा, देखो एक बार, ये वाटर है, ठीक है। अच्छा मैं इस बार जो इंक जो है इसको इरेज कर देता हूं, ओके। तो ये वाटर का लेवल अभी यहां तक है ना, कब तक है। अब देखो जब वाटर के लेवल जब डाउन होगी, जब लो टाइड होगा तब देखो वाटर का लेवल जब डाउन जा रहा है तो फिर से रोटेट हो रहा है। अभी क्यों रोटेट हो रहा है, बिकॉज जो वाटर यहां आ गया था ये वाटर फिर अब ऐसे करके इधर से इधर निकलेगी, और जब इधर से इधर निकलेगी तो ये टरबाइन रोटेट होगा। और अभी मैंने आपको दिखाया टरबाइन रोटेट होगा तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, यहां पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। अब वो इलेक्ट्रिसिटी को भेजेंगे हमारे घरों में, पावर ग्रिड में भेजेंगे पहले, अब पावर ग्रिड से हमारे घरों में आएगी या इंडस्ट्री में जाएगी। तो ये कुछ मैकेनिज्म है tidal and wave energy का। आप मुझे बताओ टाइड आना कभी कभी खत्म होगा?
है ना। High tide and low tide earth पे हमेशा आते रहेंगे, मतलब ये एनर्जी रिसोर्सेस एकदम पक्का है, खत्म नहीं होने वाला है। हाँ, स्टार्टिंग में आपको ऐसे डैम्स बनाने होंगे, तो स्टार्टिंग में कुछ खर्चा करना होगा, लेकिन उसके बाद आराम से बस मेंटेनेंस करो, है ना, और उसके बाद में जो है आपको एनर्जी जो है वो मिलता जाएगा। कोल वाले केस में तो क्या है, आप पहले पावर प्लांट बनाओ कोल वाले केस में, फिर आप कोल भी खरीद के लेके आओ, आप मेंटेनेंस भी करो, तो आपको कोल खरीदना पड़ रहा है लगातार। यहाँ पे क्या आपको टाइड खरीदना पड़ता है? नहीं, वो तो नेचुरल है। तो Tidal and wave energy, जैसा हम लोगों ने देखा कि जो ओशन करंट होते हैं उसमें बहुत सारी एनर्जी होती है, इनफाइनाइट एनर्जी होती है। तो काफी सारा हम लोगों ने एफर्ट लगाया एनर्जी को यूज करने का, इस Tidal एनर्जी को यूज करने का, ओशन के करंट के एनर्जी को यूज करने का, ठीक है। हमारे कंट्री में अगर हम लोग देखें, हमारा कंट्री का जो पेनिनसुलर पार्ट है, पेनिनसुलर पार्ट का जो वेस्टर्न कोस्ट है, वेस्टर्न कोस्ट का मतलब कौन सा है, वो महाराष्ट्र, गुजरात एंड कर्नाटका, वो सब वाला जो कोस्ट जो एरिया है, वहां पे जो समुद्र के किनारे वाले एरिया है, वहां पे हम लोग देखेंगे Tidal and wave energy को लेकर के काफी वर्क हुआ है। बहुत ज्यादा हम लोग वर्क नहीं किया अभी भी, क्योंकि ये नॉन कन्वेंशनल है, बहुत ज्यादा फेमस नहीं है, लेकिन अभी भी हम लोग इस पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो India has great potential for development of tidal energy along the coast, but so far have not yet been utilized. हमारा अगर कोस्टल एरिया को देखो, हमारा जो कोस्टल एरिया है, हमारा जो समुद्र से लगने वाला, जो ओशन से लगने वाला जो एरिया जो है, वो अप्रॉक्स 7500 किलोमीटर है। हमारे पास बहुत लंबी सी कोस्ट लाइन है और इस कोस्ट लाइन को हम लोग यूज कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, लेकिन अभी तक हम लोगों ने ऐसा नहीं किया है। क्योंकि देखो, आप जब इस तरह के डैम्स बनाते हो तो स्टार्टिंग में काफी खर्चा आता है, तो वो भी आपको कंसीडर करना पड़ेगा ना, आप स्टार्टिंग में काफी खर्च होती है। Next, solar energy. Solar energy, I hope आप ज्यादातर लोगों ने, आप लोगों ने आसपास अपने घरों में शायद देखा भी हो, हम लोग, अ, स्ट्रीट लाइट में सोलर पैनल यूज करते हैं, है ना। सोलर पैनल वाली गाड़ी भी एक दो दिखाई देती है, है ना। कैलकुलेटर्स में आप देखते होंगे, आप लोगों ने जरूर देखा होगा कि कैलकुलेटर जब काम करना बंद कर देता है तो बहुत बार हम लोग उसको धूप में रखते हैं, अब वो फिर काम करती है। क्यों रखते हैं धूप में? बिकॉज कैलकुलेटर में अगर आप देखोगे, कैलकुलेटर में एक तो ऐसे करके स्क्रीन होता है जहां नंबर नजर आते हैं, और एक छोटी सी स्क्रीन ऐसे करके होती है, स्क्रीन जैसी होती है, ऐसे करके उसमें होते हैं। ये क्या है? ये है सोलर पैनल है उसमें का, ठीक है, इसीलिए हम लोग धूप में रखते हैं। काम कैसे करता है हम लोग समझते हैं। देखो, सन में बहुत सारी एनर्जी है, उस एनर्जी को हम लोग यूज करते हैं Solar energy वाले मेथड में। Solar energy में दो मेथड से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी यूज, दो मेथड से हम लोग एनर्जी यूज करते हैं, देखेंगे दोनों मेथड देखेंगे अभी। पहला जो अभी मैं मेथड मैं बताऊं, वो मेथड अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अभी, वो है फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी। फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी, इसमें क्या होता है समझो।
सन की लाइट फॉल होती है सोलर पैनल में। ये आपको जो नजर आ रहा है ये सोलर पैनल है, और ये जो छोटे-छोटे बॉक्स नजर आ रहे हैं इनको बोलेंगे सोलर सेल। सोलर सेल। अब बहुत सारे सोलर सेल कनेक्ट होके बनेगा सोलर पैनल। सोलर सेल की कैसी होती है? बहुत छोटी-छोटी होती है। मान लो आप, आपके, आपकी जो हाथ जो है ना, आपकी मोबाइल जो है, मोबाइल की साइज की, मोबाइल की साइज की सोलर सेल होगी, उससे और छोटी भी हो सकती है, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी सेल आपस में कनेक्टेड होके एक पैनल बनाता है। एक पैनल का साइज क्या होगा? मान लो लगभग आपके बेड जितना साइज का होगा, आपका बेड जितना साइज का होता है, या जो आप, अ, ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड आप देखते होगे जनरली वैसे कुछ साइज का होता है, छोटा साइज का भी आता है, बड़े साइज का भी आता है। तो वो है सोलर पैनल। उस सोलर पैनल में जब कि जब सन की लाइट पड़ती है तो वहां पे सन की एनर्जी को कन्वर्ट कर देते हैं क्या, Solar energy में, इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं वहां पे उसे। फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी में क्या करते हैं हम लोग, उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं, और उस इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर कर लेते हैं हम लोग अपने घरों में जो इन्वर्टर लगी हुई होती है वहां इन्वर्टर में स्टोर कर लिया। इन्वर्टर में स्टोर करने के बाद में उस एनर्जी को हम लोग अपने घरों में यूज करते हैं। और अगर ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है तो आप चाहो तो आप सेल भी कर सकते हो, गवर्नमेंट को भी सेल कर सकते हो, आप चाहो तो गवर्नमेंट को भी सेल कर सकते हो। तो ये तो होता है सोलर फोटो, फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी में। एक और जो दूसरा मेथड है वो है सोलर थर्मल टेक्नोलॉजी। इसमें क्या होता है, तो मैं इसको इरेज कर दूं फिर मैं समझाता हूं, minute, okay. Solar thermal technology में क्या होती है, यहां सोलर थर्मल टेक्नोलॉजी में इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनती है, ये डिफरेंस है। फोटोवोल्टिक में इलेक्ट्रिसिटी बनती है, सोलर थर्मल टेक्नोलॉजी में इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनती है। यहां क्या होता है, सन की लाइट बेसिकली फॉल होती है, एक ड्रम जैसा होता है, एक ड्राम जैसा होता है, एक सिलिंड्रिकल शेप का ड्रम जैसा होता है, उसके अंदर क्या होता है, लिक्विड होता है, वाटर हो सकता है या दूसरी लिक्विड हो सकती है। और ये सन की लाइट जब इस लिक्विड पे फॉल होती है तो ये वाटर क्या होगा, गर्म होगा, वार्म होगा, है ना। आप धूप में कोई सामान रख देते हो गर्म हो जाती है ना, तो यहाँ पे भी वार्म होगा। और उस वार्म वाटर को फिर हम लोग यूज करते हैं अपने घरों में नहाने के लिए, मान लो कुकिंग के लिए यूज कर लिया, या फिर उस वार्म वाटर को अपने घरों में कुछ और दूसरे पर्पस के लिए यूज कर लिया। तो हम लोग इस तरह से सन की एनर्जी को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस है इन दोनों मेथड में। तो Solar energy में जैसे हम लोगों ने अभी मैंने आपको बताया कि दो मेथड है, फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी है और सोलर थर्मल है। फोटोवोल्टिक में इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं और सोलर थर्मल में क्या करते हैं, वो हीट को हम लोग कोई लिक्विड को वार्म कर देते हैं, ठीक है। और ये एक Non conventional Energy Resources है, हम लोग नॉन कन्वेंशनल है और नॉन रिन्यूएबल है। सन से लाइट मिलना क्या कभी बंद होगा? नहीं, काफी एडवांटेज है, काफी एडवांटेज है हमें, ठीक है। स्मोक प्रोड्यूस नहीं होता है, हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस नहीं होती है। हाँ, कुछ डिसएडवांटेज भी है, आप रात में नहीं कर सकते हो, अगर क्लाउड है, बारिश का टाइम है, उस समय आप नहीं कर सकते हो। तो एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों साथ में है, लेकिन एडवांटेज कहीं ज्यादा है।
और ये जो एनर्जी है बहुत ही कॉस्ट कॉम्पिटिटिव है। कॉस्ट कॉम्पिटिटिव का मतलब क्या है कि आपको बहुत ज्यादा खर्चा नहीं आएगा, इसको बनाने में बहुत ज्यादा खर्चा नहीं आएगा। आप चाहो तो आज ही अपने घर में लगवा लो, ठीक है। आप देखते होंगे रास्ते के किनारे स्ट्रीट लाइट में लगाई जाती है, बहुत सारे लोग अपने घरों के छत पे लगवाते हैं इसे, तो आप भी लगवा सकते हो। इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, ठीक है, काफी एफिशिएंट है, काफी एफिशिएंट है ये जो Solar energy का मेथड है। अगर हम लोग बात करें कोल या ऑयल बेस्ड जो पावर प्लांट होते हैं उनसे 7% ज्यादा एफिशिएंट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट से 10% ज्यादा एफिशिएंट है, ठीक है। तो हीटर के लिए, क्रॉप ड्रायर्स, कुकर्स, यहाँ पे हम लोग इसको यूज करते हैं। हमारे कंट्री में जहां ऐसे एरिया जहां पे अच्छी सनलाइट आती है, हमारा कंट्री का स्पेशली वेस्टर्न पार्ट को आप देखो, गुजरात, राजस्थान, यहाँ पे काफी सारा डेवलपमेंट हुआ है इस चीज को लेकर के, ऑल्दो दूसरे एरियाज में भी आपको नजर आएंगे ये, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो नेक्स्ट टॉपिक है Nuclear Energy Resources. इसमें क्या होता है समझते हैं थोड़ा। देखो, कुछ ऐसे मैटर है, कुछ ऐसे सब्सटेंस है जिनके अंदर बहुत सारा एनर्जी होता है। कौन सा सब्सटेंस? यूरेनियम, थोरियम, है ना, थोरियम, थोरियम। तो कुछ ऐसे सब्सटेंस है, कुछ ऐसे मैटर है, एलिमेंट है, इनके अंदर हम लोग ये देखेंगे बहुत सारा एनर्जी है। उस एनर्जी को हम लोग यूज करते हैं Nuclear Energy बनाने के लिए। यूरेनियम या थोरियम को यूज करते हैं हम लोग क्या करने के लिए? इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। बेसिकली होता क्या है, आप मान लो आप 100 केजी कोल जला रहे हो, 100 केजी कोल जला रहे हो, और 100 केजी कोल जला के आपको जितना एनर्जी मिलता है, आप बस इतना सा यूरेनियम को यूज करो, आपको सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलेगा। इतना अच्छा है ना। 100, एक तरफ आपको 100 केजी कोल आपको बर्न करना पड़ रहा है और एक तरफ थोड़ा सा यूरेनियम लिया, सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी मिल रहा है। तो ये यूरेनियम में इतना एनर्जी ये होता कैसे है, मिलता कहां से एनर्जी इसके अंदर? तो होता यह है कि हम लोग न्यूक्लियर पावर प्लांट में क्या करते हैं, यूरेनियम जो है उसको ब्रेक करते हैं, यूरेनियम को तोड़ देते हैं। कैसे तोड़ते हैं वो अलग मेथड है। आप लोगों ने nuclear fusion and nuclear fission topic जरूर पढ़ा होगा, क्लास 10 में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो वो मेथड यहाँ फॉलो करते हैं। तो इसको जब ब्रेक करते हैं तो वहां से बहुत सारी एनर्जी निकलती है और उस एनर्जी को यूज करते हैं हम लोग न्यूक्लियर पावर प्लांट में। हमारे कंट्री में यूरेनियम बहुत ज्यादा नहीं मिलता, बहुत लिमिटेड अमाउंट है, बहुत ही कम। थोड़ा बहुत जो भी मिलता है वो धारवाड़ रॉक सिस्टम में मिलता है।
ठीक है। और इसके अलावा हमारे कंट्री का जो सिंहभूम कॉपर बेल्ट वाला एरिया है वहां पे आपको मिलता है। कुछ और दूसरे एरियाज है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है यूरेनियम मिलती है, लेकिन अगेन मैं फिर से बताऊं, हमारे कंट्री में यूरेनियम बहुत कम मिलता है। हाँ, हमारे कंट्री में थोरियम बहुत ज्यादा है, थोरियम काफी अमाउंट में प्रेजेंट है। केरला में जो एक सैंड है, मोनेजाइट सैंड है, उस सैंड में थोरियम की बहुत ज्यादा डिपॉजिट्स मिलती है, ठीक है, लेकिन यूरेनियम काफी कम है। तो हमारे कंट्री में जैसे हम लोगों ने देखा, जैसे मैं बताऊं थोरियम की बात करूं तो केरला में और तमिलनाडु के कोस्टल एरियाज में वहां पे कुछ सैंड है, मोनेजाइट एंड लिमोनाइट जो सैंड है उस सैंड में आपको मिलेगी, ठीक है। तो हमें थोरियम बहुत ज्यादा मिलता है लेकिन यूरेनियम काफी कम है। प्रॉब्लम यह है कि अभी के डेट में ज्यादातर जो भी Nuclear energy बन रही है वो थोरियम से नहीं, वो यूरेनियम से बन रही है। थोरियम को लेकर रिसर्च चल रहा है लेकिन यूरेनियम से ज्यादा काम हो रहा है, और यूरेनियम हमारे पास बहुत ही कम है तो हमें खरीदना पड़ता है, ठीक है, बहुत खरीदना पड़ता है। और ये एक ऐसा एनर्जी रिसोर्स है, ठीक है, इसके केस में हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे हाई टेक्नोलॉजी यूज होती है, बहुत सारी। तो हमारे कंट्री में भी काफी सारे जो न्यूक्लियर पावर प्लांट बने हैं, हम लोगों ने कुछ फ्रांस के हेल्प से बनाए, कुछ हम लोगों ने रशिया के हेल्प से बनाए, कुछ जर्मनी के हेल्प से बनाए, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने दूसरे कंट्री का, वेस्टर्न बहुत सारे कंट्रीज का हम लोगों ने हेल्प लेकर के ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाया है, क्योंकि बहुत हाई टेक्नोलॉजी लगती है यहाँ पे। तो हमारे कंट्री में कहां कहां पे है न्यूक्लियर पावर प्लांट? तो ये न्यूक्लियर पावर प्लांट इन सब एरियाज में है, ये आपको बिल्कुल याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र का तारापुर, राजस्थान का रावतभाटा, तमिलनाडु में कलपक्कम, उत्तर प्रदेश में नरोड़ा, कर्नाटक का कायगा, गुजरात का काकरापार। तो यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट हमारे कंट्री में मौजूद है। देखो, न्यूक्लियर मैटर को लेकर के रिसर्च करने का जो काम है, इस चीज को हम लोगों ने काफी पहले स्टार्ट कर दिया था। 1947 में हमारा कंट्री इंडिपेंडेंस होता है, जस्ट एक साल के बाद हम लोग बना देते हैं न्यूक्लियर एनर्जी कमीशन, ताकि हम लोग न्यूक्लियर एनर्जी को लेकर काम कर सके। फिर उसके अलावा हम लोग देखेंगे एटॉमिक एनर्जी इंस्टीट्यूट हम लोग बनाएंगे 1954 में, जिसको हम लोगों ने बाद में रीनेम कर दिया भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर 1967 में। आप मुझे बताओगे ये भाभा जो हम लोग वर्ड यूज कर रहे हैं ये क्यों यूज कर रहे हैं? कौन, क्या कोई, कोई पर्सन का नाम है? नाम है तो इनका पूरा नाम क्या है? आप मुझे बताना तो कमेंट करके। बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन हमारे कंट्री के लिए, बहुत ही यो, बड़ा योगदान दिया है इन्होंने, कंट्रीब्यूशन बहुत हाई है। तो ये है न्यूक्लियर एनर्जी। न्यूक्लियर एनर्जी के बाद अगर हम लोग बात करें तो अगला नंबर आता है Bio Energy के बारे में। तो पहले इसको हम लोग मैप ये इमेज से समझते हैं, फिर मैं टेक्स्ट में आता हूं।
ओके, तो Bio Energy, देखो बायो का मतलब होता है जनरली जो लिविंग थिंग है, लाइक द प्लांट, एनिमल। तो Bio Energy में करते क्या है कि जनरली जो प्लांट के वेस्ट बच गए, मान लो घरों में जो सड़े गले सब्जी है, है ना, एनिमल का वेस्ट है, एनिमल का डंग है, काउ डंग है मान लो, एग्रीकल्चर वेस्ट बच गए, तो इन सब चीजों को क्या करते हैं, एक ऐसे करके एक चैम्बर होता है, एक ऐसे करके टैंक लाइक होता है, उसमें हम लोग इसको डाल देते हैं। ठीक है, ये प्लांट को, आपके घर में खाना बच गया उसको डाल दिया, डंग को डाल दिया, है ना, जो भी वेजिटेबल वगैरह जो है इस सब चीजों को यहाँ पे डाल दिया, और यहाँ पे कुछ वाटर वगैरह भी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे दो तीन दिन उसको रहने देते हैं, दो तीन दिन यहाँ पे जो है वो क्या होगा, वो वहाँ पे डिकम्पोज होता है, सड़ता है, ठीक है, डिकम्पोज होगा, सड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पे गेट लाइक स्ट्रक्चर होता है, उस गेट को खोल देंगे तो वो सारा कुछ जो यहाँ पे है ना वो यहाँ चला जाएगा, ये एक बड़े वाले टैंक में चला जाएगा, ठीक है, एक बड़े वाले टैंक में चला जाएगा। और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे वो सारा मटेरियल आ गया, अब वो डिकम्पोज होगा, और इसके अलावा यहाँ पे काफी सारे हम लोग बैक्टीरिया वगैरह जो है अलग से ऐड कर देते हैं। वो बैक्टीरिया का काम क्या है, वो बैक्टीरिया का काम क्या है, बैक्टीरिया इनको डिकम्पोज करते हैं। यहाँ पे जो वेस्ट मटेरियल वगैरह आया हुआ है ना, इसको डिकम्पोज करेंगे। जब ये डिकम्पोज होगा तो उस समय यहाँ पे काफी सारे गैस प्रोड्यूस होगी, काफी सारा गैस प्रोड्यूस होगा। कौन सा गैस प्रोड्यूस होगा, आप देखोगे for example methane, C H four, C H four methane gas produce होगा। अब क्योंकि गैस हल्की होती है, गैस लाइट होता है, तो गैस यहाँ से ऊपर से आकर के इस पाइप के थ्रू आएगा, ठीक है, और इस पाइप के थ्रू वो यहाँ पे क्या आएगी, गैस। इस पाइप के थ्रू गैस आएगी और उस गैस को यूज करेगा कौन, जिस आ, उस गैस को यूज करते हैं, यूज कर सकते हैं हम लोग क्या के लिए, वो गैस को आप यूज कर सकते हो कुकिंग करने के लिए। जैसे आपको घरों में सिलेंडर होती है ना, सिलेंडर के अंदर जो गैसेस होती है, वैसे ही इस गैस को यूज कर सकते हैं कुकिंग के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो काफी अच्छा मेथड है यहाँ पे देखो, आप बेसिकली कचरा से, वेस्ट मटेरियल से, गार्बेज से आप इलेक्ट्रिसिटी बना रहे हो, आप गार्बेज से इलेक्ट्रिसिटी बना रहे हो, ठीक है। अब इलेक्ट्रिसिटी तो चलो बन गया, गैस यहाँ जो निकला वो गैस को अपने कुकिंग में यूज कर लिया, इलेक्ट्रिसिटी बनाने में यूज कर लिया, लेकिन जो यहाँ पे और भी तो बहुत कुछ बच गया होगा ना, रेसिड्यू जो बच गया होगा उसका क्या, तो वो रेसिड्यू को ऐसे करके एक और गेट जैसा होता है वहाँ से उसको निकाल देते हैं। और ये जो बचा हुआ जो चीज निकल रहा है ये बहुत ही अच्छा मैन्योर होता है, हिंदी में क्या बोलते हैं, खाद। इसको क्या करते हैं, एग्रीकल्चर फील्ड में, है ना, खेतों में डाल देते हैं। इससे खेतों की क्या होती है, लाइक फर्टिलाइजर की तरह काम करता है ये, ठीक है। यहाँ पे जो बच गया रेसिड्यू जो बच जाता है, फर्टिलाइजर मैन्योर की तरह काम करता है ये।
इससे क्या होगी, अच्छा प्रोडक्शन होगा खेतों में। तो यहाँ पे देखो वेस्ट मटेरियल कुछ भी उधर नहीं जा रहा है, हमें इलेक्ट्रिसिटी भी मिल रहा है, कुकिंग के लिए गैस भी मिल रहा है, और हमें क्या मिल रहा है, मैन्योर्स भी मिल रही है। काफी अच्छा मेथड है। तो ये है Bio Energy. तो Bio Energy जैसे यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, तो Bio Energy में क्या करते हैं हम लोग, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स जो है, जैसे एग्रीकल्चर के कुछ वेस्ट रेसिड्यू बच गए, म्युनिसिपल, म्युनिसिपल वेस्ट, इंडस्ट्रियल वगैरह वेस्ट जो भी है, जो बायो वेस्ट है, याद रखना जो बायो वेस्ट है उसको, उसको हम लोग वहां पे हम लोग ला लेंगे और उसको इलेक्ट्रिसिटी में हम लोग कन्वर्ट कर देंगे या गैस में कन्वर्ट करेंगे कुकिंग के लिए, हीट एनर्जी वहां पे आएगा, ठीक है। तो गार्बेज वगैरह, इससे देखो हमारे शहरों में जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है गार्बेज की प्रॉब्लम होती है, जहां तहां कचरा फेंका हुआ है, तो उसका प्रॉब्लम भी वो भी सॉल्व होता है। इससे हमारा शहर, हमारा जो लिविंग एरिया है वो भी क्लीन होता है, ठीक है। देखो रूरल एरिया जो होती है, जो गांव होती है, ये बहुत अच्छा एरिया है इसके लिए। क्यों? क्योंकि गांव में आप देखोगे बहुत सारा एग्रीकल्चर एक्टिविटी होता है, बहुत बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारे काऊ है, डंग प्रोड्यूस हो रही है, उसको यूज करेंगे, काउ डंग यूज हो रही है, है ना, बहुत सारे एग्रीकल्चर वेस्ट प्रोड्यूस हो रही है, उसको यूज करेंगे। तो हम लोग देखेंगे इसके अलावा शहरों में भी जो म्यूनिसिपल वेस्ट होती है, हमारे शहरों में भी जो म्यूनिसिपल वेस्ट होती है उसको भी यूज करते हैं। ऐसा एक प्रोजेक्ट लगाया भी गया है दिल्ली में, दिल्ली के ओखला जो प्लेस है वहां लगाया गया है। ऑल्दो बहुत ज्यादा हम लोगों ने इसको यूज नहीं किया है Bio Energy वाली पावर प्लांट को, बट यूज कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, काफी अच्छा सा मेथड है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर डाउट आ रहा होगा इस पूरे डिस्कशन के दौरान, आप बिल्कुल आप फ्रीली आप कमेंट करो, ठीक है, आप फ्रीली आप कमेंट करो, आप आराम से जो है मैं उसका बिल्कुल मैं आंसर पॉइंट करूंगा। और एक और चीज मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने इन्फॉर्म किया है कि एवरी संडे, एवरी संडे मैं आफ्टरनून में मैं लाइव आ रहा हूं, तो मेरा कम्युनिटी पोस्ट वाला जो एरिया है वहां पे आप जाके देख सकते हो। तो वहां पे उस पोस्ट में जो भी आप लोगों के डाउट आएंगे उन सभी डाउट्स का मैं लाइव आप लोगों को रिप्लाई दूंगा, आपकी कोई भी क्वारी हो, ठीक है। हमारा जो एंड में टॉपिक है वो है conservation of mineral resources. देखो mineral resources को हमें कंजर्व करना हो, करना ही होगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। क्यों? क्योंकि ये mineral resources बहुत कम है। ये कोल, पेट्रोलियम, ये आयरन और एल्युमिनियम, ये बहुत लिमिटेड अमाउंट में है। अगर ये आयरन, सारा आयरन हम लोग आज यूज कर लेंगे तो आज से 50 साल 100 साल बाद में हम लोग बिल्डिंग्स कैसे बनाएंगे? उस समय अगर ब्रिज बनानी होगी कैसे बनाएंगे? या हमारे बाद के जो जनरेशन आएंगे उनको अगर कुछ बनाना है वो लोग क्या करेंगे? क्योंकि उनके हिस्से का सारा resources तो हम लोग ने यूज कर लिया। तो हमें resources को कंजर्व करना ही होगा। हमारे ट्रेडिशनल जो मेथड्स है, ठीक है, हमारे जो ट्रेडिशनल मेथड्स है जिसमें हम लोग resources को यूज करते हैं, ठीक है, इससे क्या होता है, बहुत सारे वेस्ट क्रिएट होती है, बहुत सारा वेस्ट क्रिएट होता है। तो हमें नए नए मेथड्स हमें डेवलप करने होंगे, नए नए मेथड्स डेवलप करने होंगे जिसमें एनवायरनमेंट को हार्म ना हो।
हमें नए नए मेथड्स डेवलप करने होंगे जिनमें इन्वायरमेंट को हार्म ना हो। हमें अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो करनी है, लेकिन इसके साथ हमें ख्याल रखना पड़ेगा कि हमारी इन्वायरमेंट जो है उसको भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर इन्वायरमेंट ही नहीं रहा तो आप इकोनॉमिक डेवलपमेंट करके करोगे क्या? आपने एक ऐसा सिटी बना लिया, शहर बना लिया जहां पे बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग है, लेकिन आपने इन्वायरमेंट को इतना ज्यादा डैमेज कर दिया कि फॉर एग्जांपल वहां पे रहना मुश्किल है, वहां पे एयर इतनी पॉल्यूट हो गई है कि आप छह महीने रहोगे तो आपको पता नहीं किस तरह की बीमारी हो जाए। तो आप ऐसी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाकर भी आप उस शहर में नहीं रह सकते हो, है ना। तो इसीलिए हमें बहुत ही सावधानी से, हमें बहुत ही ज्यादा ख्याल रखते हुए हमें अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है, लेकिन इसके साथ ही एनवायरनमेंट को भी ख्याल में रखना है। नाउ तो हम लोग ये देख सकते हैं कि हमारी एनर्जी रिसोर्सेज को कंजर्व करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ये अल्टरनेटिव एनर्जी मेथड्स है, अल्टरनेटिव जो सोर्सेस हम लोगों ने जस्ट अभी देखे, like solar, wind, wave, geothermal, ये सब इनएग्जॉस्टिबल है, कभी खत्म तो नहीं होने वाला। विंड कभी चलना बंद नहीं होगा, हाई टाइड लो टाइड हमेशा आती रहेगी, सन कभी ऑफ नहीं होने वाला, जियोथर्मल अर्थ के अंदर बहुत सारी हीट है, तो मतलब ये इनएग्जॉस्टिबल है, मतलब खत्म नहीं होने वाला है। तो हम लोग जो अभी एग्जॉस्टिबल मेथड यूज कर रहे हैं, कोल को यूज कर रहे हैं, पेट्रोल को यूज कर रहे हैं, धीरे धीरे इनको रिप्लेस करना होगा। हम लोग जो मेटल्स यूज करते हैं, मेटल के जो स्क्रैप वगैरह होते हैं, जो कबाड़ होता है ना, कबाड़ी वाले को हम लोग सेल कर, कबाड़ी वाले को, कबाड़ी वाले को सेल कर देते हैं, उनको हम लोग रिजर्व कर, उनको हम लोग जो है ज्यादा से ज्यादा हम लोग को उनको रिसाइकल करना होगा, ताकि इन रिसोर्सेस को हम लोग और ज्यादा यूज कर पाए। लाइक कॉपर, लेड, जिंक, इन सबको हम लोग को और ज्यादा ख्याल रख के यूज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इंडिया में बहुत ज्यादा रिजर्व नहीं है कॉपर के, इंडिया में बहुत ज्यादा रिजर्व नहीं है लेड के या फिर जिंक के। तो हम लोगों को किसी दूसरे कंट्री से खरीदना होगा, उनको billions of dollar, billions of dollars में पेमेंट करनी होगी, डॉलर में पेमेंट करना होगा हमें उनको। तो ये भी एक प्रॉब्लम आता है, ठीक है। इसके साथ ही हमें देखना होगा कि जो मेटल बहुत कम है, क्या उस मेटल को यूज करने के बदले क्या कोई दूसरा कुछ और सब्सटीट्यूट यूज कर सकते हैं क्या? वो मेटल को छोड़ के कुछ और यूज कर सकते हैं क्या? ठीक है, हमारे कंट्री के लिए जो स्ट्रेटेजिक मिनरल है, जो ऐसे मिनरल है जो बहुत कम है, उनको हमें एक्सपोर्ट कम से कम करना है या नहीं करना है, कम कर देना है, ताकि वो रिसोर्सेस हम लोग अपने कंट्री के लिए संभाल के रख सके। जैसे हमारे कंट्री में अगर हम लोग कॉपर एक्सट्रैक्ट करते हैं, क्या कॉपर वो जापान को बेच दे क्या? जापान को वो हम लोग कॉपर सेल करे? आंसर इज नो। अगर जापान खरीदना चाहता है फिर भी सेल ना करे, क्योंकि कॉपर ऑलरेडी हमारे कंट्री में कम है। हम लोग अपने फ्यूचर के लिए उसको बचा के रखें, लॉन्गर पीरियड के लिए बचा के रखें, क्योंकि सारा बेच दोगे बाद में हमें जब रिक्वायरमेंट होगी तब किसके पास जाओगे? पाकिस्तान के पास।
है ना, तो हम लोग उसको बचा के रखें। तो इस video में यहीं तक था। video के एंड में बिल्कुल रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको पसंद आया हो video बिल्कुल आप लाइक कमेंट एंड शेयर करें। आपकी कोई भी डाउट इंक्वायरी होती है तो बिल्कुल आप मुझे बिल्कुल बेझिझक मुझसे आप क्वेश्चंस पूछें, ठीक है। Thank you.